हेलो नमस्कार दोस्तों दोस्तों मैं surender singh आज आप सभी पीएफ मेंबरों का मेरे Techno surendra चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो के अंदर आज हम आपको बताएंगे, यदि दोस्तों आप किसी प्राइवेट कंपनी में ये काम कर रहे हो और आपका पीएफ का कंट्रीब्यूशन हो रहा है, ठीक है दोस्तों, तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपका पीएफ का कंट्रीब्यूशन कितने परसेंट जमा हो रहा है, ठीक है दोस्तों। इसके साथ ही कंपनी का कितना परसेंट जमा हो रहा है, पेंशन में कितने परसेंट जा रहा है, ठीक दोस्तों, और आप कितना, अ, कितना परसेंट अपने पीएफ का निकाल सकते हो, आप पीएफ में से कितना पैसा निकाल सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो ये सब कुछ आपको जानकारी होनी चाहिए और किसी, अ, आजकल सभी भाइयों को पता भी होती है और नहीं पता है तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखना, ठीक है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों मैं इस वीडियो के अंदर आपको एक एक चीज़ स्टेप बाय स्टेप और डिटेल से बताऊंगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आगे, आगे मैं आपको मोबाइल स्क्रीन पर लेकर जाऊंगा, वहां पर आपको सब कुछ डिटेल में बताऊंगा। उससे पहले आपको बताना चाहता हूं, यदि आप दोस्तों मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के साथ ही यदि आप, यदि दोस्तों आप मेरे रेगुलर वीडियो देखने वाले मेंबर हो तो आप प्लीज़ मेरे वीडियो को लास्ट तक देखें और लगे वीडियो को लाइक जरूर करना, ठीक है दोस्तों, ताकि मैं आपको इस प्रकार की हेल्पफुल वीडियो लाता रहूँ, ठीक है दोस्तों। तो मैं अब आपको मोबाइल स्क्रीन पर लेकर चलता हूँ।
तो मैं अब आपको एक फ्लो चार्ट की सहायता से समझाता हूँ पहले तो कि आपकी जो भी EPF स्कीम है वो किस प्रकार से काम करती है। आपको दो कंट्रीब्यूशन EPF में जमा होंगे, वो क्या होंगे दोस्तों, एक तो आपका खुद का कंट्रीब्यूशन मतलब एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन होगा जो आपकी बेसिक सैलरी और डीए का 12% होगा, ठीक दोस्तों, वो आपका EPF में जमा होगा, ठीक दोस्तों। इसके साथ ही लेकिन दोस्तों एम्प्लॉयर भी आपका 12% ही जमा करेगा, लेकिन दोस्तों उसका दो पार्टों में जमा होगा। एक तो 3.67% आप जो भी आपकी बेसिक सैलरी और डीए है उसका EPF में जमा होगा, मतलब Employee Provident Fund में जमा होगा। उसके बाद ही 8.33% बेसिक सैलरी है जो Employee Pension Scheme के तहत जमा होगा, ठीक दोस्तों। तो इस प्रकार से तो आ, दो पार्टों में आपका पैसा जमा हो रहा है, एक तो Employee Provident Fund और Employee Pension Scheme के तहत, ठीक दोस्तों। तो आगे मैं और आगे डिटेल में आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों ये कंट्रीब्यूशन स्कीम जो EPF की आई है वो बावन ईयर से आई है, ठीक दोस्तों। इसमें क्या है, एक तो एम्प्लॉय का 12% वो आप मैंने आपको फ्लो चार्ट में बता दिया है। दूसरा फिर एम्प्लॉयर का दो पार्टों में जमा होगा, एक तो 3.67% जो EPF के अंदर जमा होगा और एक दोस्तों एडमिनिस्ट्रेशन चार्ज है वो 1.10% ऑफ बेसिक और डीए, ये दोस्तों आपका एम्प्लॉयर EPF स्कीम के तहत जमा कराएगा, ठीक है दोस्तों। दोस्तों मैंने आपको बोला था कि मैं आपको बताऊंगा कि जो आपकी बेसिक सैलरी है वो आप कहाँ से देखोगे, क्योंकि दोस्तों जो भी आपकी कंपनी है वो आपको एक सैलरी स्लिप देंगी, तो सैलरी स्लिप देंगी वो, तो उसके अंदर आपको बेसिक सैलरी भी लिखी होगी कि आपका बेसिक सैलरी कितना है, ठीक है दोस्तों। तो इस बेसिक सैलरी के हिसाब से ही आपका कंट्रीब्यूशन 1050 जमा जमा हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर 9000 बेसिक सैलरी है और 1080 यहाँ पर आपका EPF में डिडक्शन होगा। ठीक दोस्तों, और इसके साथ ही दोस्तों आपको और आगे मैं डिटेल में बताऊंगा। दोस्तों EPF mandatory if total employ of companies is more than बीस। दोस्तों यदि आपकी किसी भी कम, कोई भी कंपनी है तो जिसमें बीस से अधिक मेंबर हैं तो दोस्तों वहाँ पर EPF कटना एक तरह से ज़रूरी है। ठीक दोस्तों, ये भी आपको मैं पहले बता चुका हूँ। EPF calculation is done on employ salary, basic salary plus DA. EPF calculation आपकी बेसिक सैलरी और डीए पर ही होगी, वो भी आपकी बारह परसेंट, और कुछ केसों में आपके दस परसेंट भी होती है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, वो भी मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से केस होंगे जब आपकी दस परसेंट, पी एफ कटेगा और दस परसेंट ही आपका एम्प्लॉयर जमा कराएगा। एम्प्लॉय और employer have be deposit equal contribution to employee EPF account. इसका मतलब दोस्तों आपकी जो भी आपका जितना पैसा कटेगा उतना ही आपके एम्प्लॉयर को जमा करेगा, जमा कराना पड़ेगा EPF अकाउंट के अंदर। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों मैंने आपको बोला था कि एक दस परसेंट पीएफ भी करता है, वो किन केसों में कटेगा। एक तो दोस्तों जो भी कंपनी है आपकी, उसमें यदि आपके बीस से कम एम्प्लॉय काम करते हैं, ठीक दोस्तों, तो उसमें दस परसेंट ही पीएफ आपका कटेगा। ठीक दोस्तों, और दूसरा है यदि कोई कंपनी फाइनेंशियल तरीका से या बोर्ड ऑफ इंडस्ट्री, दोस्तों यदि किसी ने यदि बोर्ड ऑफ इंडस्ट्री और फाइनेंशियल रिकंस्ट्रक्शन ने उस कंपनी को घाटे में दिखा रखा है, ठीक दोस्तों, तो उसके तहत उसका भी कंट्रीब्यूशन दस परसेंट होगा। ठीक दोस्तों, तो फाइनेंशियल ईयर लॉस यदि उसका नेट वर्थ से अधिक है तो भी आपका दस परसेंट पी एफ ही कटेगा। ठीक दोस्तों, इसके अलावा कुछ कंपनी है जैसे जूट है, कोर है और ब्रेक है, गोर गेम है, तो उन इन सभी कंपनियों के अंदर भी दस परसेंट आपका पीएफ कटेगा। ठीक दोस्तों, फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम आए इससे संबंधित तो मुझे आप मेरी Instagram I'd है surender dot singh dot एक सौ बयालीस अड़सठ पर आप मेरे को मैसेज करके पूछ सकते हैं मेरी। और दोस्तों यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब के साथ ही दोस्तों मेरी वीडियो।